हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आपके चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing होने वाली है। क्यों amazing होने वाली है, इस वीडियो को आपको एंड तक देखना पड़ेगा, क्यों ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है। आपको बताया जाएगा Instagram की कुछ ऐसी सेटिंग्स के बारे में जिनके बारे में मे बी और मे बी नॉट आप जानते हो। ओके दोस्तों, क्योंकि ऐसी सेटिंग्स हैं जो आप जानते भी होंगे तो आप यूज़ नहीं करते होंगे, लेकिन आप उन्हें यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो इस वीडियो को सबसे पहले एंड तक देखना है, स्किप ज़रा सा भी नहीं करना। स्किप करेंगे काफ़ी कुछ मिस कर देंगे। ओके दोस्तों, तो चलिए दोस्तों ज़्यादा टाइम ज़ाया ना करते हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। ओके दोस्तों, तो सबसे पहले इसके लिए आपको क्या करना होगा दोस्तों, आपको आना होगा Instagram पे। जैसे ही Instagram पे आएंगे दोस्तों, Instagram खोलने के बाद आपको क्या करना है मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ। आपको आपकी प्रोफाइल पे आना है। प्रोफाइल पे आने के बाद हैमबर्गर मेन्यू जिसे कोने में इस तरीके से देखने को मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है। देन आपको आना है सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे आने के बाद आपको बहुत बहुत सारे यहाँ पे सेटिंग्स के ऑप्शन मिल जाएंगे। ओके दोस्तों, यहाँ पे आपको आना होगा प्राइवेसी पे। ओके दोस्तों, ये प्राइवेसी का ऑप्शन ऐसा है जो पूरा Instagram को एक तरीके से एलिब्रेट करता है। ओके दोस्तों, ये पूरी सेटिंग्स आप यहाँ से मेंटेन कर सकते हैं। ओके दोस्तों, प्राइवेसी आप यहाँ से मेंटेन कर सकते हैं। सबसे पहला ऑप्शन आता है प्राइवेट अकाउंट का। दोस्तों आपने कई बार देखा होगा बहुत सारे लोगों का अकाउंट प्राइवेट होता है, आप उसे प्राइवेट कर सकते हैं अपने अकाउंट को। ओके दोस्तों, जैसे और लोग करते हैं। तो जब भी कोई आपको रिक्वेस्ट भेजेगा, सबसे पहले आपके पास रिक्वेस्ट आएगी तभी वो आपको फॉलो कर पाएगा, अदरवाइज़ नहीं कर पाएगा। दूसरा ऑप्शन आता है comment का। comment, comment में जैसे ही आप अंदर जाएंगे कुछ और सेटिंग्स देखने को मिलेंगी। आप यहाँ पे लोगों को ब्लॉक कर सकते हैं comment करने से। ओके दोस्तों, यहाँ पे इंडिविजुअली आप किसी को ब्लॉक करना चाहें तो ब्लॉक कर सकते हैं, फ़िल्टर कर सकते हैं। आप क्या कर सकते हैं, कोई ऑफेंसिव comment डालता है, गाली वगैरह देता है तो उसे आप फिल्टराइज कर सकते हैं। यहाँ पे मैनुअल फ़िल्टर लगाना चाहें तो मैनुअल फ़िल्टर भी आप लगा सकते हैं। ओके दोस्तों, ये थी comment की बात। देन दूसरी चीज़ आती है टैग। दोस्तों Instagram पे फेसबुक की तरह टैग का ऑप्शन होता है। ओके दोस्तों, लेकिन Instagram पे ज़्यादा लोग टैग इतना यूज़ नहीं करते, ऐसा कहा जाता है, लेकिन बहुत सारे लोग यूज़ भी करते हैं। ओके दोस्तों, अब आप चाहते हैं अपने आप को प्रिवेंट करना लोगों के टैग से। ओके दोस्तों, आपकी बहुत सारी चीज़ें होती है जिसकी मदद वजह से आप अपने आप को प्रिवेंट करना चाहते हैं टैग से। तो यहाँ पे जाके आप एवरीवन, पीपल you follow और नो वन, इस तरीके से Setting आप चेंज कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि जिनको आप फॉलो करें वही आपको टैग करें, तो सेकंड Setting आप यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, या फिर किसी से भी आप टैग नहीं होना चाहते तो नो वन पे क्लिक कर सकते हैं। मैनुअली अप्रूव करना चाहते हैं कि जब भी कोई आपको टैग करे तो आप अप्रूव करें तभी वो चीज़ शो हो, तो आप चौथे ऑप्शन को यहाँ पे जाके आप क्लिक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, जो कि बहुत amazing है। चलिए दोस्तों आ जाते हैं बैक।
मेंशन, मेंशन का ऑप्शन होता है दोस्तों Instagram पे। Instagram पे बहुत सारे लोग आपको मेंशन करते हैं, वो चीज़ आप अपने आप मेंटेन कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि हर कोई आपको मेंशन कर सके, ओके दोस्तों, तो आप Setting पे कर सकते हैं। पीपल यू फॉलो, जिनको आप फॉलो करते हैं वही आपको कर सकें, तो वो आप मेंटेन कर सकते हैं। या चाहते हैं कि कोई आपको टैग ना करे, कोई आपको मेंशन ना करे, तो वो आप तीसरा ऑप्शन सेलेक्ट करके कर सकते हैं। ओके दोस्तों, स्टोरी, स्टोरी एक ऐसा ऑप्शन है जो कि बहुत amazing है। Instagram पे ज़्यादातर लोग स्टोरी डालते हैं, ज़्यादातर नहीं बहुत ज़्यादा लोग Instagram पे स्टोरी डालते हैं, तो ये चीज़ आप मेंटेन कर सकते हैं यहाँ से। अब दोस्तों आप चाहते हैं स्टोरी को हिडन करना लोगों से, तो आप क्या कर सकते हैं, ज़ीरो पीपल में जा सकते हैं और यहाँ पे जाके स्टोरी को हिडन कर सकते हैं लोगों से। लोग, लोगों का नाम सर्च करना, उनको अपनी स्टोरी से हाइड करना है। ओके दोस्तों, तो ये पहली Setting आपको करके दिखाई है। क्लोज फ्रेंड, आप चाहें तो क्लोज फ्रेंड को साथ शेयर करना चाहते हैं कोई स्टोरी, तो क्लोज फ्रेंड में जाके उन फ्रेंड को डाल दीजिएगा। ओके दोस्तों, अब स्टोरी सिर्फ उन्हीं को दिखाई देगी। ओके दोस्तों, अब एक चीज़ आती है अलाउ मैसेज रिप्लाईज। आपने देखा होगा दोस्तों, जब भी आप कोई Instagram स्टोरी लगाते हैं उस पर लोगों के रिप्लाई आते हैं, तो आप चाहते हैं कि आपके फॉलोअर्स से रिप्लाई आए या फिर फॉलोअर्स यू फॉलो बैक, जो फॉलोअर को आप फॉलो करते हैं उनसे आए, या फिर आप बंद करना चाहते हैं तो आप तीसरा ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, ये Setting आती है सेविंग। अगर आप चाहते हैं Instagram स्टोरी सेव करना तो कहाँ जानी चाहिए, वो गैलरी में जानी चाहिए या आर्काइव में जानी चाहिए, ये आप पे डिपेंड करता है, आप ये यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, आपकी जो स्टोरी है उसको रीशेयरिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए Setting यहाँ पे दे रखी है, इसे आप कर सकते हैं। शेयरिंग को अलाउ करना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं। Share your story to Facebook, ये आपने जैसे कि देख रखे हैं मैंने बंद कर रखा है, आप इसे ऑन कर देंगे तो वो स्टोरी फेसबुक पे भी शेयर हो जाएगी। ओके दोस्तों, बैक आ जाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे मैं काफ़ी कुछ बता चुका हूँ। अब इसके अलावा एक आता है एक्टिविटी स्टेटस। एक्टिविटी स्टेटस क्या होता है, आप चाहते हैं आप Instagram पे आएँ और लोगों को पता ना चले आप कब आए कब गए, या फिर लास्ट सीन वगैरह लोगों को दिखाई ना दे, तो आप इस Setting को ऑन ऑफ कर सकते हैं, जो कि बहुत काम की Setting है। ओके दोस्तों, दोस्तों अब आते हैं कनेक्शंस पे। कनेक्शन क्या चीज़ है दोस्तों, आप किसी को ब्लॉक करते हैं, किसी को म्यूट करते हैं, किसी को रेस्ट्रिक्टेड कर देते हैं अपने अकाउंट में विजिट करने के लिए, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ देखने को मिलेंगी। ओके दोस्तों, ब्लॉक्ड अकाउंट में जाइएगा, ब्लॉक्ड अकाउंट में जाएंगे तो मैंने भी कुछ लोग कर रखे हैं, तो आज वो आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। ओके दोस्तों, account you follow, account you follow पे जाएंगे दोस्तों तो यहाँ पे देख सकते हैं आप सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं, जिनको आप फॉलो करना चाहते हैं, फॉलोइंग करना चाहते हैं, उनको आप देख सकते हैं। ओके दोस्तों, तो इस तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है समझ में आया होगा। आज मैंने आपको बहुत कुछ बताया है। अगर ये वीडियो आपको ज़रा सी भी पसंद आई हो दोस्तों तो यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। ओके दोस्तों, बहुत अच्छी Setting है ये। ओके दोस्तों, मज़ा आएगा अगर आप इन सेटिंग्स को यूज़ करेंगे तो। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।